हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर आपका अपने यूट्यूब चैनल एस Cricket में स्वागत करता हूं। तो आज हम बात करेंगे दोस्तों कल होने वाले match India women's versus Australia women's की, जो कि खेले जाएगा डीवाई पाटिल सिंह स्टेडियम मुंबई में। और ये मैच स्टार्ट होगा शाम को सात बजे। हम सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं, ठीक है, जैसे कि वहाँ पे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स, ठीक है, इन दोनों मैचेस की, वहाँ पे क्या पिच रिपोर्ट होने वाली है, कितने प्लेयर्स, कितने मैचेस हुए हैं अभी तक, वहाँ पे कौन बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीता है, कितने लोग बैटिंग सेकंड करने वाले जीते हैं, वहाँ पे 150 रन स्कोर कितना होता है, 170 रन स्कोर कितना होता है, 200 से ऊपर कितना रन, कितनी बार स्कोर बनता है, ठीक है। और फिर हम बात करेंगे कि वहाँ पे पेसर्स को सबसे ज़्यादा विकेट मिलता है या स्पिनर्स को सबसे ज़्यादा विकेट मिलता है। और एक बार आपने ये सारी चीज़ें समझ लिया तो आपको नेक्स्ट चीज़ों की ज़रूरत होगी कि वहाँ के प्लेयर्स के स्टैट्स कैसा है। उस स्टैट्स में हम आपको दिखाएंगे कि उनका प्लेयर्स का रिसेंट फॉर्म कैसा है, हेड टू हेड कॉन्टेस्ट कैसा है, वेन्यू पर रिकॉर्ड कैसा है और ओवरऑल जो है टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड उनका कैसा है, ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से क्लियर हो जाए जब भी आप अपनी टीम को बनाएं। Then आप जो है सबसे क्रूशल पॉइंट पे आएंगे उसके बाद कि आपको डिसाइड करना है कि स्ट्रक्चर किस टाइप का होना चाहिए, ठीक है। फिर आपको डिसाइड करना है कि किस कॉम्बिनेशन के साथ आप जाएंगे। फिर आपको डिसाइड करना है तीसरी चीज़ कि कौन सी स्ट्रेटजी होनी चाहिए आपके पास। फिर चौथी चीज़ आपको डिसाइड कर, करना पड़ेगा कि कौन से प्लेयर जो हैं वो ट्रम्प प्लेयर होंगे, कौन से प्लेयर जो हैं वो रिस्की प्लेयर होंगे। ये सारी चीज़ें, सारी बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करिए। और अभी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उसके लिए तीन सिंपल स्टेप्स हैं टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए। मैं आपको वो स्टेप्स क्लियर करता हूँ। यहाँ पे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, ठीक है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये लिंक आपको दिखेगा, उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पहुँचेंगे जहाँ पे ज्वाइन बटन होगा। आप उस ज्वाइन बटन को क्लिक करेंगे तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाएंगे। और आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा क्यों क्यों आपको टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होना है, आपको इसमें फ़ायदा मिलेगा कि सबसे बड़ी बात कि ये ये जो पीडीएफ है वो मैच के मैं दो घंटे पहले अपलोड करता हूँ। दूसरी चीज़ मैं टीम प्रोवाइड करता हूँ। तीसरी चीज़ कि मैं वहाँ पर आपको ये क्लियर थॉट्स देता हूँ कि आपको किसको कैप्टन बनाना चाहिए, किसको वाइस कैप्टन बनाना चाहिए, कौन से ट्रम्प प्लेयर होंगे, कौन से जो है रिस्की प्लेयर हो सकते हैं आज के मैच के लिए according to the pitch report, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं टेलीग्राम चैनल पे बोलता हूँ, बताता हूँ, तो प्लीज़ जाइए उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए। और आइए स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं सबसे पहले कवर करूँगा कि वहाँ की पिच रिपोर्ट कैसी है। यहाँ पे दो मैचेस हुए हैं, ठीक है, और उन दोनों मैचेस में आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा रन नहीं बना हुआ है, ठीक है। 140 के अराउंड पहले मैच में बना, 130 के अराउंड सेकेंड टी ट्वेंटी मैच में बना, और होपफुली 3rd t20 में भी आपका जो है वैसा ही स्कोर कुछ देखने को मिलेगा, ठीक है।
यहाँ पे जो है पेसर थोड़ा एंजॉय करते हैं बॉलिंग करना, पेसर को ज़्यादा विकेट मिलता है, ये याद रखिएगा कंपेयर टू द स्पिनर्स, ठीक। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं यहाँ के स्टैट्स की, तो आप स्टैट्स को क्लियरली देख सकते हैं कि स्टैट्स में क्या होता है। थोड़ा ये, हाँ, अभी तक यहाँ पे चार टोटल वुमेन्स मैच हुए हैं टी ट्वेंटी के, और चारों के चारों मैच देखिए बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीती है, यानी बैटिंग फर्स्ट में ये एडवांटेज है दोस्तों, ठीक है, ये याद रखिएगा, बैटिंग फर्स्ट में ये एडवांटेज है। एवरेज जो स्कोर है यहाँ पर 158 है, ठीक है, हाईएस्ट स्कोर 187 है और लोवेस्ट स्कोर 130 है जो लास्ट मैच में बना था, ठीक है, टीम इंडिया ने बनाया था, ठीक। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं, अगर आप जो है टीम को बना रहे हैं अपनी, तो इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा फोकस करके रखिएगा। अब हम बात करते हैं वहाँ के स्कोरिंग पैटर्न क्या होते हैं। स्कोरिंग पैटर्न का मतलब ये है कि डेढ़ सौ से नीचे रन कितनी बार बना है, तो वो बना है आप देख सकते हैं दो बार, ठीक है। 150 से लेके एक सौ उनसठ के बीच में एक भी बार नहीं बना है। 170 से लेके एक सौ नवासी के बीच में जो है यहाँ दो बार स्कोर बना है। 190 से ऊपर कभी रन ही नहीं बना है यहाँ पे इंडियन वुमेन्स की अगर बात किया जाए तो। तो ये है रिकॉर्ड। और लास्ट के दो मैचेस में आपको मैं बता दूं कि एक मैच में 140 रन के अराउंड बना और दूसरे मैच में 130 रन के अराउंड बना, और ये दोनों जो फर्स्ट बैटिंग करती हुई जो टीम जो है बनाई वो दोनों के दोनों मैच हार गई है, ठीक है, इतना याद रखिए। तो इससे कंक्लूजन निकलता है कि 140 रन से लेके 150 रन या एक सौ, एक सौ पचास रन या 160 रन के अराउंड स्कोर बन सकता है कल के मैच के लिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे जो रिसेंट मैचेस हुए हैं उनको उसमें जो है पेसर्स को कितना विकेट मिला है, स्पिनर्स को कितना विकेट मिला है। तो लास्ट मैच की अगर हम बात करें, इंडिया वुमेन्स ने बनाया था 130 रन 8 विकेट के नुकसान पे, और वहीं जो है 133 रन बनाया ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने 4 विकेट के नुकसान पे। यानी जो है आप देखिए टोटल पेसर्स को यहाँ पे 5 विकेट, स्पिनर को 6 विकेट मिला हुआ है। उसके पिछले मैच में ऑस्ट्रेलिया ने 141 रन बनाया, इंडिया ने जो 145 रन चेस कर लिया, वहाँ पे पेसर्स को 6 विकेट और स्पिनर्स को 5 विकेट मिला हुआ है। उसके पहले एक सौ सत्तासी रन ऑस्ट्रेलिया ने बनाया है, इंडिया ने भी एक सौ सत्तासी रन बनाया, वहां पे पेसर्स को 4 विकेट और स्पिनर को 2 विकेट मिला हुआ है। और उसके पहले इंग्लैंड इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का ही मैच था, एक सौ बहत्तर रन इंडिया ने बनाया था, ऑस्ट्रेलिया ने उसे चेस कर लिया था 173 रन से, तिहत्तर रन बना के वहां पे जो है पेसर्स को 4 विकेट और स्पिनर को 2 विकेट। ओवरऑल अगर बात करें तो 19 विकेट इस पेसर्स को मिला हुआ है और स्पिनर्स को जो है 15 विकेट मिला हुआ है, यानी 50-50 का मामला आप बोल सकते हैं कि जब भी आप अगर टीम बनाए तो उसमें बराबर की प्रायोरिटी दे बॉलर्स में जो है स्पिनर्स को, ठीक है, इतना याद रखिए। और कल का जो मैच है, मैंने लास्ट टाइम बोला था कि आप जो है अगर टीम बना रहे हैं तो बॉलिंग पर्सपेक्टिव से टीम बनाइएगा, ठीक है। आज भी मैं बोलूँगा कि कल के लिए मैच के लिए आपको जो टीम बनानी है वो बॉलिंग पर्सपेक्टिव से ही टीम बनानी है, और उसमें जो क्या कॉम्बिनेशन रहने वाला है ये मैं लास्ट में आपको वीडियो में बिल्कुल डीप में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, ठीक है। अगर छोड़ के गए तो आपका घाटा ही घाटा है। अब हम बात करते हैं हेड टू हेड कॉन्टेस्ट की। तो हेड टू हेड मैचेस में आप देखिए आठ मैच जो है इंडिया जीती है, चौबीस मैच ऑस्ट्रेलिया जीती है। इन टोटल जो है हुआ है अभी तक बत्तीस मैच, यानी बत्तीस मैच में से आठ मैच जो है इंडिया और चौबीस मैच जो है ऑस्ट्रेलिया। बहुत ज़्यादा पलड़ा भारी है ऑस्ट्रेलिया का अगर बात करते हैं हेड टू हेड कॉन्टेस्ट की। तो अब हम बात करते हैं प्लेइंग इलेवन, तो मोस्टली चेंज नहीं होगा प्लेइंग इलेवन में कल के मैच के लिए। स्मृति ईरानी, शेफाली वर्मा, जमीमा रॉड्रिक्स, हरमन, रीचा, दीप्ति, मंजोत कौर और पूजा, श्रेयंका, रेणुका एंड तितासा संधू, ये होंगी प्लेइंग इलेवन कल के मैच के लिए टीम इंडिया की तरफ से। अब हम बात करते हैं कौन जो है स्टार्टिंग में बॉलिंग करेगा, कौन डेथ में बॉलिंग करेगा, क्योंकि ये हमें जानना बहुत ज़रूरी है जब आप जो है आप जो है पिक करते हैं बॉलर्स को। तो तो स्टार्टिंग ओवर में रेणुका स्टार्ट करती हैं हमेशा, पूजा वस्त्रकर स्टार्ट करती हैं, और ये एक अच्छी टैलेंटेड गर्ल आई है अभी तिथा तितासा संधू, ठीक है, ये बहुत ही अच्छा फेंक रही हैं। फर्स्ट इनिंग में, फर्स्ट मैच में इन्होंने चार विकेट झटका था। अब डेथ ओवर की बॉलिंग की बात करें तो दीप्ति शर्मा आ जाती हैं, ठीक है, इनके पास खासा अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। श्रेयंका पाटिल आ जाती हैं और जो है तितासा संधू रहती हैं। ये होगी डेथ ओवर की बॉलर्स टीम इंडिया की तरफ से। अब हम बात करते हैं बैट्समैनों की जो है <clears throat> करेंट फॉर्म की। तो करेंट फॉर्म आप देख सकते हैं कि स्मृति मंधाना का करेंट फॉर्म कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है टी ट्वेंटी में। इस समय हर बार स्टार्ट मिलता है लेकिन उस स्टार्ट को लंबा नहीं कर पा रही हैं ये, ठीक है। हर मैच में आप देख सकते हैं क्लियरली कि तेईस रन, चौवन, उनतीस, चौंतीस, अड़तालीस, दस, छः, छियालीस, सात, ठीक है। हेड टू हेड में आप देखिए इकतीस का एवरेज है, वेन्यू पे तिरपन का है और टी ट्वेंटी में जो है उनतीस का एवरेज है। तो आप जो है इनको अपनी टीम में रख सकते हैं। शेफाली मैंने लास्ट टाइम प्रेडिक्ट किया था, चौंसठ रन बनाया था, ठीक है। उसके बाद मैंने प्रेडिक्ट किया था कि ये मैच में नहीं चलने वाली है, एक रन बना के आउट हो गई थी, एक छः जीरो बावन नौ सत्रह सड़सठ, ठीक है। तो आप देखिए कि एक लंबी पारी के बाद ये कई सारी पारियां जो है छोटी छोटी खेलती हैं, तो इसके लिए कल के मैच के लिए मैं इनको पिक नहीं करने वाला हूं, ठीक है। अगर जीएल की बात करें तो अब एसएल खेल रहे हैं तो आप पिक कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है एसएल में इनको ट्राई करते हैं, तो एसएल में आप आप भी ट्राई कर लीजिएगा अगर, लेकिन जीएल खेल रहे हैं तो जीएल के लिए मैं ये बोलूँगा कि आप इनको ट्राई ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अब जमीमा की बात करते हैं तो जमीमा दो तीन मैच से खामोश रही हैं, ठीक है। और इंडिया अगर पहले बैटिंग कर दी है तो जमीमा कल स्कोर करने वाली हैं, ये मेरा प्रेडिक्शन है। हेड टू हेड में इनका 16 का एवरेज है, वेन्यू पे 9 का एवरेज है, टी ट्वेंटी में 28 का एवरेज है, बट कल के मैच में ये आपको 40 से 50 रन की इनिंग खेल के देने वाली हैं। हरमन कई सारे मैच में फ्लॉप, ठीक है, और कल भी मोस्ट प्रॉब्ली फ्लॉप रहेंगी क्योंकि इनका जो है फॉर्म बहुत ही ख़राब चल रहा है। अब ऋचा घोष आप देखिए टैलेंटेड गर्ल, ये हर एक मैच में लगभग आप देखिए तेईस, उन्नीस, छियानवे रन ओडीआई में बहुत अच्छी पारी खेली थी, इक्कीस, दो, चार, इक्कीस, नौ, इक्कीस, ये है इनका रिसेंट रिकॉर्ड। और हेड टू हेड मैचेस की बात किया जाए तो उनतीस का एवरेज है इनका, वेन्यू पे बावन का है, टी ट्वेंटी में चौबीस का एवरेज है। और ये कल के मैच के लिए भी आपको मस्त पिक होने वाली हैं, आप इनको पिक करके ही चलिएगा, ठीक है, कल के मैच के लिए। Deepti most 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 pick आपके इंडिया की तरफ से इनका इनका होना ही चाहिए अगर आप ड्रीम इलेवन की टीम बना रहे हैं तो। और क्यों होना चाहिए, ये लाजवाब आपको परफॉर्मेंस बता रहा है। तीस रन दो विकेट, दो विकेट, पच्चीस रन एक विकेट, पच्चीस रन पाँच विकेट, हर मैच में allrounder performance. Head to head में इकतीस का एवरेज है, वेन्यू पे पैंतीस का है, टी ट्वेंटी में चौबीस का है, यानी ये आपकी टीम में होनी चाहिए। और अगर हो है टीम में तो आप इनको सी या वीसी में जो है कोई एक बना सकते हैं। मेरा मानना है कि आप वीसी में इनको रख सकते हैं कल के मैच के लिए, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस बहुत ही कंसिस्टेंट है, ठीक है। अब हम बात करते हैं अमनजोत कौर की। तो अमनजोत कौर लास्ट मैच में चार रन बनाई, कोई खास विकेट नहीं मिला, एक विकेट, तीन रन दो विकेट, चार रन जीरो विकेट, बीस रन जीरो विकेट, ठीक है। हेड टू हेड में चार रन है, वेन्यू पे चार रन है, टी ट्वेंटी में बीस का एवरेज है और सात विकेट है। कल के मैच के लिए आप इनको जो है नहीं रखेंगे, ठीक है। अगर रख भी रहे हैं तो अगर थर्टी परसेंट से नीचे वाले प्लेयर में आपके चार प्लेयर तो रहने चाहिए प्लेइंग इलेवन में, ठीक है। अगर ये चार प्लेयर में नहीं है, ठीक है, थर्टी आप लिस्ट बना के रखिएगा कि ये चार प्लेयर में अगर चार प्लेयर आपके नहीं हो रहे हैं तो आप इनको कंसीडर कर सकते हैं, अदरवाइज इनको कंसीडर मत करिएगा, मैं ये बता रहा हूँ आपको। पूजा वस्त्रकर की बात करें तो इनका फॉर्म देखिए, नौ रन एक विकेट, जीरो, चौदह रन एक विकेट, आठ रन एक विकेट, एक विकेट। हेड टू हेड में छब्बीस का एवरेज है, वेन्यू पे नौ का है, टी ट्वेंटी में जो है पंद्रह का है। ये कल के मैच के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि चलेंगी, ठीक है, कल के मैच के लिए ये पक्का है कि आ, मेरे हिसाब से चलनी चाहिए, ठीक है। तो अगर जीएल में आप ट्राई करना चाहें तो इनको कर सकते हैं। श्रेयंका पाटिल आप कंसिस्टेंट देखिए, एक विकेट दो विकेट एक विकेट हर एक मैच में है, ठीक है, तो आप इनको अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा। तिसासा संधू जीरो चार जीरो जीरो तीन एक एक, और कल के मैच के लिए इनके खाते में दो विकेट होगा ही होगा, ठीक है, इनके खाते में दो विकेट होगा दोस्तों, ठीक। तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं कल के मैच के लिए। अब हम बात करते हैं रेणुका ठाकुर की और रेणुका सिंह की। तो रेणुका सिंह लास्ट के मैच में जीरो एक जीरो जीरो एक दो दो, यानी लास्ट के मैच में उसमें कुछ इनका परफॉर्मेंस तो खास नहीं रहा है। हेड टू हेड की बात किया जाए तो दो दस विकेट है, और यहाँ पे बात किया जाए तो सात इनिंग में मात्र जो है एक विकेट लिया हुआ है इन्होंने। और टी ट्वेंटी की बात किया जाए तो उनतालीस विकेट है छत्तीस इनिंग में। तो कल के मैच के लिए आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं वहीं ऑस्ट्रेलिया के प्लेइंग इलेवन की। एलिसा हेली, बेथ मूनी, ताहिला और जो है Ellyse Perry, Gardner, Litchfield, Harris, Sutherland, फिर जॉर्जिया, फिर गार्थ, फिर जो है स्कॉट। तो ये होगी प्लेइंग इलेवन ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। अब हम बात करते हैं कि कौन पहले फेंकेगा यहाँ पे। तो जो है मेगन शूट फेंकती हैं, गार्थ फेंकती हैं और एलिस गार्डनर फेंकती हैं। ये होगा स्टार्टिंग के छः ओवर में, ठीक है, ये लोग फेंकने फेंकेंगे बॉलिंग। अब डेथ ओवर की बात करें तो मेगन शूट, गार्डनर और सुथरलैंड, ये तीन मिलके जो है यहाँ पे डेथ ओवर की बॉलिंग करते हैं, ठीक है। तो आप ये देखिए कि इसमें से गार्डनर बहुत ही अहम रोल अदा करती हैं जब भी आप ऑस्ट्रेलिया टीम की बात करते हैं तो, तो ये की प्लेयर हैं कल के मैच के लिए भी, ठीक है, की प्लेयर हैं, ये नोट डाउन करके हुए चल चलिएगा, ठीक है, जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ वो, ठीक है। अब देखिए एलिसा हेली, इनका कुछ खासा फॉर्म रहा नहीं है अभी तक, है ना। छब्बीस आठ बयासी रन बनाया था वनडे में, ठीक है, तेरह जीरो दस बत्तीस अड़तीस। अगर हम हेड टू हेड की बात करें तो इक्कीस का एवरेज है, वेन्यू पे चौबीस का है, टी ट्वेंटी में पच्चीस का है। कल के मैच के लिए भी इनको मान के चलिए कि बीस से तीस रन बना के आपको देने वाली हैं। बेथ मूनी बहुत दिन से नहीं चल रही है और मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्यों नहीं चल रही है, ठीक है। तो मैं फिर से कल कल फिर से इनके पे मैं दाव खेलूँगा और कल फिर से मैं इनको जीएल में ट्राई करूँगा, ठीक। और मैं मेरा मानना है कि थर्टी परसेंट से ये लेग सिलेक्शन में ही होंगी, ठीक। और मैं इनको कल सी या वीसी में से कोई एक चीज़ ज़रूर बनाऊंगा। अगर मैं पांच टीम बना रहा हूं तो दो में से इनको रखूंगा ही रखूंगा, इतना मेरा मानना है, ठीक है। मैं रिस्क लूंगा भाई, रिस्क, क्योंकि बिना जी जीएल बिना रिस्क के नहीं हो सकता, रिस्क तो लेना ही पड़ेगा आपको। ताहिला मैकग्राथ, ठीक है, बहुत दिन से कुछ खासा नहीं कर रही हैं, ठीक है, तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। कल के मैच के लिए भी कुछ आ, खासा नहीं करेंगी। ये प्लेयर तो ड्रॉप करने लायक ही नहीं है, हर मैच में आप देख सकते हैं, हर मैच में ये विकेट मारती है, रन बनाती है भाई, चौंतीस सैंतीस सोलह पचास बहत्तर बयासी हर मैच में। अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग कर रही है, फर्स्ट बैटिंग, तब तो इनको पिक करना ही करना है आपको, ठीक है, पिक करना ही करना है, इतना याद रखिएगा, है ना। बिना पिक किए काम नहीं चलने वाला है। गार्डनर मस्ट पिक, ठीक है, मेरी तरफ से। आ, इनका भी आप जो है देखिए, अगर इन अगर अगर जो है पहले स्टार्टिंग में विकेट गिरता है तो अगर स्टार्टिंग में विकेट गिरेगा, है ना, तो उस समय जो है लिचफील्ड जो है बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित होने वाली हैं। अगर नहीं गिरेगा तब कुछ हो सकता है कि ना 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 कुछ करें, ठीक। लेकिन लास्ट में क्योंकि इनका डाउन बहुत नीचे आती हैं खेलने के लिए, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये कुछ तो ज़रूर करेंगी, क्योंकि इनके इनका रिसेंट फॉर्म देखिए ना, इनका रिसेंट फॉर्म अठारह उनचास तिरसठ अठहत्तर तीन चौंतीस तेईस और एक है।
हेड टू हेड में बत्तीस का एवरेज है, वेन्यू पे उनचास का है और टी ट्वेंटी में अड़तालीस का एवरेज है। तो ये बहुत ही तगड़ी प्लेयर है टी ट्वेंटी की। अगर आप इनको एस एल खेल रहे हैं तो ज़रूर रखिएगा, बिना एस एल एस एल में तो इनके बिना मत जाइएगा, ठीक है। अब ग्रेस हैरिस की बात करते हैं तो ग्रेस हैरिस का कुछ खासा फॉर्म है नहीं, यहाँ चौवन और पैंतालीस इनकी दो इनिंग है, हेड टू हेड में उन्नीस का एवरेज है, वेन्यू पे एक रन है और टी ट्वेंटी में बीस का एवरेज है इनका, ठीक है। तो मैं इनको कल के टीम में नहीं लूँगा, ठीक, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर ऑलरेडी इंडिया टीम से भी लेना है, लिया हूँ मैं, और ऑस्ट्रेलिया टीम से भी लिया हूँ, ठीक है। तो इनको कल के मैच के लिए मैं ट्राई नहीं करूँगा। मुझे बस चार प्लेयर ऐसे चाहिए जो थर्टी परसेंट से नीचे सिलेक्शन रेशियो हो और उनका जो परफॉर्मेंस हो वो थोड़ा ठीक ठाक हो, रिसेंट फॉर्म जो है वो ठीक ठाक हो, और नहीं तो तीन चार मैच से लगातार फ्लॉप हो रहे हों, ऐसे प्लेयर मुझे चाहिए थर्टी परसेंट से नीचे वाले, जैसे कि बेथ मूनी होंगी। रिसेंट की बात किया जाए तो दो विकेट, बारह विकेट, तेईस विकेट और तेईस विकेट, तो इनको आप अपने टीम में ज़रूर पिक कर लीजिएगा, ये लास्ट में विकेट मारती हैं, है ना। जॉर्जिया की बात करें तो आप देखिए कंसिस्टेंट परफॉर्मर है भाई, ये कंसिस्टेंट परफॉर्मर है, इसके बिना आप टीम मत बनाइएगा। गात की बात करें तो लास्ट मैच में इन्होंने दो विकेट लिया था, ग्यारह रन, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट और चार विकेट है। तो कल के मैच के लिए अगर अगर जो है साउथ, अगर ऑस्ट्रेलिया जो है पहले बॉलिंग कर रही है, ठीक है, तो आप गार्थ को ज़रूर ट्राई करिएगा अपनी टीम में एज अ बॉलर, ठीक है। अब मेगन शूट की बात करें तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि इनका हालिया फॉर्म कुछ खासा नहीं है। आप क्लियरली देख सकते हैं जीरो जीरो दो एक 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 दो विकेट। कल के मैच के लिए एक विकेट लेंगी या दो विकेट लेंगी, आप देख सकते हैं। अगर आपको बॉलर चाहिए आपकी आपकी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग तो आप जो है ज़रूर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं स्ट्रक्चर की कल के मैच के लिए कि क्या स्ट्रक्चर होने वाला है। तो आपका जो स्ट्रक्चर होगा वो सात चार का स्ट्रक्चर के साथ जा सकते हैं। और इसमें से सात चार का स्ट्रक्चर क्या है, सात जो है आपके बॉलर होंगे विथ ऑलराउंडर के साथ, ठीक है, और चार जो है बैट्समैन होंगे विथ विकेट कीपर के साथ, ठीक है। तो इस जो है कॉम्बिनेशन से आप जाइए स्ट्रक्चर में, आपको मैंने बता दिया, ठीक, या आप आठ तीन के भी स्ट्रक्चर से जा सकते हैं, ठीक है, कल के मैच के लिए। अब हम अब हम बात करते हैं कि जो है दूसरी चीज़ हम बात करते हैं, मैंने आपको ट्रम्प प्लेयर बता दिया, मैंने कि आपको की प्लेयर बता दिया है, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि जो है आपको स्ट्रेटजी किस टाइप की बनानी है। तो इस स्ट्रेटजी में आपको देखना है कि 140 रन से लेके, ठीक है, 140 से लेके और 160 रन के बीच में स्कोर बनेगा, ठीक है, अगर ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करती है तो, ठीक है, अगर ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करती है तो। अगर इंडिया बैटिंग करती है तो आप 160 नहीं 150 के अराउंड मान के चलिए, और जो पहले बैटिंग करता करेगा है ना उसी के जो सेकेंड बैटिंग करेगा उसके फेवर में आपको क्या करना है, कल के मैच के लिए टीम बनानी है, ठीक है। कल के मैच के लिए क्या करना है, जो सेकेंड बैटिंग करने आएगा, सेकेंड बैटिंग करने आएगा है ना, उसके फेवर में ही आपको टीम बनानी है, ठीक है। उसी के फेवर में आपको टीम बनानी है, यानी उसके प्लेयर जो है ज़्यादा लेने, उसके प्लेयर्स जो है आपको प्लेयर्स ज़्यादा लेने हैं, ठीक है। इतना याद रखिएगा, ये चीज़ मेरी कही हुई चीज़ है कि आपको उसके प्लेयर्स को क्या होना है, ज़्यादा लेना है। अब तीसरी चीज़, चौथी आ, तीसरी चीज़ की हम बात कर लेते हैं कि आपको सी और वीसी किसको बनाना है। तो मेरा मानना ये है कि आपको सी और वीसी जो है बॉलर्स में ही बनाएंगे, क्योंकि जो पिच है वो बॉलिंग को सपोर्ट कर रही है अभी तक, और शाम को वहाँ पे ड्यू आ जाता है, ठीक है, तो ज़्यादा थोड़ा हेल्प मिलने लगती है बॉलर्स को भी, ठीक। तो इस इस पर्सपेक्टिव में आप अपनी टीम को बनाएंगे कल के मैच के लिए। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट्स करिएगा कमेंट बॉक्स में जाके। जय हिंद।